चलिए आगे बढ़ते हैं बात धार जिले की कर लेते हैं जान नसरपूर के पास बाजरी खेडा गाउं में किसान को अपने खेट में तेंदुए के दो शावक मिले किसान उन्हें घर ले आया, तीन दिन तक दूद पिलाया और दूनों शावकों को नहलाया इतना ही नहीं, जब ठंड लगी तो उन्हें धूप में भी रखा ताकि तब यतना भी कर जाए पहले किसान ने वन बभाग को इसकी जानकारी दी, लेकिन वन बभाग के करमचारियों ने उन्हें जंगली बिल्ली का बच्चा बता कर अंदिखी कर दी तीन दन में जब शावक गुर्राने लगे तो किसान को शक हुआ, जब उसने गाओं के लोगों से बात की तो ग्रामईनों ने बिल्ली के बच्चों को तेनदुए के शावक होने के आश्रें का जदाए किसान शावकों को पोलिस चौकी लेकर गया जहां पोलिस ने उन्हें वन विभाग को सौंप दिया है जब इस तरह की धोका किसान को हो गया जब बिल्ली के बच्चे समझे लेकिन निकले तेंदवे के बच्चे और जब घर पुले के आ गये किसान उसके बाद भी जब वन विभाग से कहा गया कि ये बिल्ली के बच्चे नहीं है तब सारी बात निकल कर सामने आई